Hello student, welcome to imstudent. ये तीन महत्वपूर्ण सवाल jee mains के स्टूडेंट्स के लिए 2019 में आई। जवाब इसके कोई भी आसानी से नहीं दे पा रहा, क्योंकि सब कुछ अनप्रेडिक्टेबल हो रहा है, क्योंकि ये सदी में, इस दुनिया में ये पहली बार हो रहा है jee mains के साथ। है तो अनप्रेडिक्टेबल, लेकिन कुछ चीज़ों की जानकारी हम ले सकते हैं यहाँ से। इस चीज़ पर हम डिस्कस करेंगे अभी। कुछ शॉकिंग चीज़ों को भी देखेंगे कि अगर किसी का जनवरी सेशन में 250 Marks आ गए और अप्रैल सेशन में 265 Marks आ गए तो कौन सा Marks बेटर है। आपको शॉकिंग लगेगा कि 265 वाले Marks भी बेटर हो सकते हैं, 250 वाले भी Marks बेटर हो सकते हैं। तो ये दुष्खासियत या खासियत जो भी समझें, इस बार जो एनटीए का सिस्टम है उसका यही रूल है जिसमें कि 250 Marks भी बेटर हो सकते हैं किसी स्टूडेंट के 265 Marks से। अब अगर हम पहला Marks के बारे में डिस्कस करें तो Marks तो प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। Marks एक्चुअल में आपके कितने आए हैं ये पता लगाना होगा। पता लगाने के लिए मैं आपको कुछ ट्रिक्स बता देता हूँ। कुछ टॉप की इंस्टीट्यूशन है जो jee mains या फिर जेईई ADVANCED का प्रिपरेशन करवाती है, ठीक है। तो उनके पास क्या है, टॉप की है तो उनके पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा है, तो क्वेश्चन के कलेक्शन का सोर्सेस बहुत ज़्यादा है क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा है। तो हो सकता है पॉसिबल कि 90 के 90 क्वेश्चन उनके पास कलेक्ट होकर आ जाए और 90 के 90 क्वेश्चन के सॉल्यूशन वो दे दे। उनसे आप अपने आप को मैच कीजिए, अपने आंसर को मैच कीजिए और पता कीजिए कि ऑन एन एवरेज मतलब अप्रॉक्स में आपके कितने Marks आ रहे हैं। तो ये प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता है, आपको पता लगाना होगा कि आपके कितने Marks आ रहे हैं। अब हम Percentile के बारे में बात करते हैं। Percentile के बारे में सबसे पहले एक फॉर्मूला मैं दिख रहा हूँ आपको। P मतलब Percentile equal to S, S मतलब हो गया नंबर ऑफ स्टूडेंट जिनके Marks आपके इक्वल हैं या आपसे कम हैं, divided by number of candidates appeared in particular session, जिस सेशन में आपका एग्जाम हुआ है, इंटू 100। एस को मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूँ। मान के चलिए कि आपका एग्जामिनेशन सेवेंथ अप्रैल को फर्स्ट सेशन में हुआ था, तो सेवेंथ अप्रैल को फर्स्ट सेशन में ये सारी डाटा ली जाएगी, एस की भी डाटा, एन की भी डाटा, सेवेंथ अप्रैल के फर्स्ट सेशन की डाटा ली जाएगी, ना कि अप्रैल सेशन में jee mains में कितने स्टूडेंट अपीयर हुए थे उनकी डाटा ली जाएगी। समझ में आई बात? अब क्या है कि ना ही आपके पास एस की वैल्यू है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जिनके Marks आपसे इक्वल हैं या आपसे या फिर आपसे कम है, या फिर ना ही आपके पास स्मॉल एन की वैल्यू है कि कितने कैंडिडेट उस पार्टिकुलर सेशन में अपीयर हुए थे। इसीलिए Percentile प्रेडिक्ट करना मुश्किल है क्योंकि डाटा ही नहीं है हमारे पास।
लेकिन अभी जो हम रैंक के बारे में डिस्कस करेंगे, इससे आप जनवरी सेशन में जिसमें कि आपका Percentile आ चुका था, उस सेशन का रैंक आपका कितना होना चाहिए या उस आसपास में हो सकता है, ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको बताते चलें कि जनवरी सेशन में जो आपने एग्जाम दिया, ज़रूरी नहीं है कि उससे ही आपका रैंक बने, हो सकता है अप्रैल सेशन से अब आपका रैंक बन जाए। ये इस बार हो इस तरह रहा है कि जिसमें आपकी Percentile ज़्यादा है, जनवरी या अप्रैल में जिसमें Percentile ज़्यादा हो जाएगी वो रैंक बनाने के लिए यूज किया जाएगा। तो रैंक निकालने के लिए जो फॉर्मूला हमारे पास है वो है hundred minus percentile P upon hundred into capital N. इस बार मैं कैपिटल एन लिया हूँ। कैपिटल एन का मतलब यहाँ पर है कि अप्रैल महीने में जो एग्जाम हुआ jee mains के, उसमें कितने कैंडिडेट अपीयर्ड हुए थे। ऊपर में मैंने स्मॉल एन लिया था, इसका मतलब था कि किसी पार्टिकुलर सेशन में कितने कैंडिडेट अपीयर्ड हुए थे। अब यहाँ पर क्या है कि जनवरी सेशन का आपको कैपिटल एन पता है, तो एन जनवरी की हम बात करें तो ये था eight seven four four six nine. I am sure कि यही डाटा था। इसमें क्या था, जनवरी सेशन में बहुत सारे कैंडिडेट अपीयर्ड नहीं हुए थे। लेकिन मैं अप्रैल सेशन में, क्योंकि अभी तो डाटा आया नहीं, लेकिन ऑन एन एवरेज की बात करूं जो कि हर साल रहता है, तो 12 लाख के आसपास कैंडिडेट इसमें अपीयर होने वाले हैं। अब अगर जनवरी सेशन से आप अपना रैंक निकालना चाहें, हालांकि ये नहीं कहा जा सकता कि आपकी रैंक जनवरी सेशन से ही निकाली जाएगी, ये तो पता चलेगा तब कि जबकि अप्रैल सेशन की Percentile आ जाएगी, जिससे पता चलेगा कि अप्रैल सेशन में आपकी Percentile ज़्यादा है या फिर जनवरी सेशन में Percentile ज़्यादा है। तो इस फार्मूला में वैल्यू रखिएगा जनवरी सेशन का, हंड्रेड माइनस पी कितनी Percentile थी जनवरी सेशन में अपॉन हंड्रेड इंटू एन जनवरी रख दीजिएगा एन की जगह, तो आपकी रैंक अप्रॉक्स पता चल जाएगी। अब अप्रॉक्स भी कहना यहाँ मुश्किल हो जाएगा, क्यों? क्योंकि रैंक इस बार काफ़ी ज़्यादा वेरी करेगा। अब जो ये क्वेश्चन था हमारे पास स्टार्टिंग में ही, ये 250 Marks बेटर हैं कि 265 Marks बेटर हैं। सोचिए एक कैंडिडेट है जिसको जनवरी सेशन में 250 Marks आए और अप्रैल सेशन में 265 Marks आए। जनवरी सेशन में 250 Marks आए, अप्रैल में 265, तो कौन सा बेटर है? अप्रैल सेशन वाला। लेकिन 265 Marks से ही उसकी रैंक तैयार हो, ये कहना मुश्किल है। हो सकता है कि 250 Marks से भी उसकी रैंक तैयार हो जाए। कैसे? जिस सेशन से उसका बेटर Percentile बनेगा, हो सकता है कि जनवरी सेशन से भी बेटर Percentile बन जाए, तो जिस सेशन से बेटर Percentile. अब मैं इस चीज़ को क्यों कह रहा हूँ, एक चीज़, इस चीज़ को थोड़ा सा समझिए गौर से। jee mains का जो एग्जामिनेशन इस बार एनटीए लाया, उसमें ये क्रांतिकारी तरीका था कि Percentile दो बार एग्जाम लेंगे, दो बार एग्जाम लेना जिसमें कि सबसे ज़्यादा क्रांतिकारी था, टू टाइम्स, क्योंकि आप ओवरऑल टैलेंट को निखार रहे हैं।
मतलब कैसे टैलेंट को निखार रहा है, इस चीज़ को समझिए। कोई कैंडिडेट है जो अगर अप्रैल में एग्ज़ाम होती, मान लेते, तो वो 120 Marks लाता। जनवरी में एग्ज़ाम हो गई तो वो 98 Marks लाया, मान लेते, राइट। अब चूंकि क्या है कि जनवरी में 98 Marks अब वो ला चुका है, ये तो तभी होती नहीं। मैं कह रहा हूँ कि अगर अप्रैल में एग्ज़ाम होती डायरेक्टली तो 120 Marks लाता, वो इतना मेहनत करता कि 120 Marks आते। लेकिन हुआ क्या कि जनवरी में एग्ज़ाम हो गया तो 98 Marks मिल गए उसके। अब उसके पास एक मिनिमम खुद का कट ऑफ है कि मुझे इससे इंक्रीज करना है किसी भी तरह से, इसको और बेटर करना है। तो आप सबको पता है कि लास्ट के जो तीन महीने होते हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, इन्हीं तीन महीने में आपकी रैंक डिसाइड होती है। इस तीन महीने में अपने आप को कितना झोंक देते हैं, इसी से आपकी रैंक बनती है। जिसको 98 Marks आया जनवरी सेशन में, उसने काफ़ी मेहनत किया और अप्रैल सेशन में जाकर मान लेते हैं कि उसकी Marks आ गई 175, जो वो 120 Marks लाता, अब वो 175 Marks ला रहा है। इसी तरह से सोचिए 250 Marks लाए थे इस कैंडिडेट ने जनवरी सेशन में, उसके ऊपर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कम होंगे, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कम होंगे तो इसकी Percentile क्या होगी, एक्स मान लेते हैं इसको, एक्स होगी। अब क्या होगा कि अप्रैल का सेशन आ गया जिसमें इसने खुद ही 265 Marks लाए, लेकिन हुआ क्या कि बहुत सारे कैंडिडेट अप्रैल सेशन में काफ़ी मेहनत की और नंबर ऑफ कैंडिडेट 265 से ऊपर ज़्यादा हो गया, तो इसकी Marks भले 265 बढ़ गई क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट 265 से ज़्यादा हो गए थे, इसीलिए इसकी Percentile जो y होगी, इसीलिए इसकी जो Percentile होगी y कम हो जाएगी। तो Marks ज़्यादा हैं लेकिन Percentile कम है, इसीलिए इसकी रैंक जो बनाई जाएगी वो x से बनाई जाएगी, x Percentile से। तो होपफुली ये एनटीए का ये ड्रामा आपको समझ में आया, चाहे इसको जो भी कहें। तो ये पहला केस समझा, अब दूसरा केस एक और समझते हैं। दूसरा केस में है कि आपकी Percentile इस चीज़ पर भी डिपेंड करेगी कि कितने कैंडिडेट अपियर्ड हुए थे उस पार्टिकुलर सेशन में, क्योंकि Percentile का फॉर्मूला था नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जिनके Marks आपके इक्वल हैं या आपसे कम है, divided by small n into hundred. इसको मैं एक छोटा सा एग्जांपल से समझाता हूँ जो jee mains के ही साइट पर अवेलेबल है।
यहाँ देखिए चार सेशन है, first session, second session, third session, fourth session. First session में लोएस्ट जो मार्क्स गई वो माइनस थर्टी नाइन गई। सेकंड सेशन में मिनिमम मार्क्स गई minus thirty eight, third session में minus forty nine, fourth session में माइनस फोर्टी फोर। इसकी स्कोर माइनस थर्टी नाइन है, तो स्कोर से तो कोई मतलब है नहीं, मतलब इतने इससे है कि कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर हुए थे। तो फर्स्ट वाले में अट्ठाईस zero one two number of candidate appear हुए थे, राइट। तो यहाँ क्या हो रहा है, इस चीज़ को हम कैलकुलेशन करते हैं। फर्स्ट सेशन में कैंडिडेट को आया minus thirty nine marks, minus thirty nine से तो कोई मतलब है नहीं। इसके इक्वल नंबर या इससे पीछे कितने कैंडिडेट हैं, केवल एक, upon total number of candidate कितने अपीयर हुए थे देख लीजिए अट्ठाईस हज़ार बारह। ये एक डमी डाटा है, इस चीज़ को एक्चुअल मत मानिएगा, इंटू हंड्रेड। अब चलिए एक सेकंड सेशन का एग्जांपल लेते हैं। सेकंड सेशन में स्टूडेंट को आया माइनस थर्टी एट मार्क्स, कितने अपीयर हुए थे बत्तीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस। तो वन अपॉन बत्तीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस इंटू हंड्रेड। तो ऊपर वाले को अगर हम कैलकुलेट करें तो ये बन जाएगा zero point zero zero three five, आगे सेवन डिजिट तक जाना है लेकिन मैं उतना नहीं ले रहा हूँ अभी। और सेकंड वाले को कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा zero point zero zero three zero, और भी आगे है मैं नहीं ले रहा हूँ उसको। अब मुझे एक चीज़ बताइए, समझिए यहाँ चीज़, माइनस थर्टी एट मार्क्स अच्छा है कि माइनस थर्टी नाइन मार्क्स अच्छा है? ऑब्वियस सी बात है माइनस थर्टी एट मार्क्स अच्छा है। मार्क्स अच्छे दोनों नहीं है ये अलग बात है, लेकिन कौन बड़ा है, माइनस थर्टी एट मार्क्स। लेकिन जिस कैंडिडेट को माइनस थर्टी एट मार्क्स आया है उसकी Percentile कम है, और जिस कैंडिडेट को उससे कम नंबर आया है उसकी Percentile ज़्यादा है। दिख रही है? ये किस चीज़ पर डिपेंड कर रही है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने अपीयर्ड हुए थे उस पार्टिकुलर सेशन में। क्योंकि सेकंड सेशन में ज़्यादा नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर्ड हो गए थे, इसीलिए इसकी Percentile घट गई। तो ये भी एनटीए के लिए हम कह सकते हैं कि एक डिजास्टर ही है, लेकिन इस चीज़ को अलग-अलग तरीके से देखने के पॉइंट हो सकते हैं, भी हो सकते हैं। एक और केस डिस्कस करें अगर आपके पास इतनी, इतने समय है तो। अगर समय नहीं है तो आ, लाइक करके वीडियो और सब्सक्राइब करके आ, दूसरा वीडियो भी देख सकते हैं। लेकिन हम तीसरा एक केस और डिस्कस कर लेते हैं। तीसरा केस है हमारे पास, हालांकि इस केस पर बहुत सारे सवाल उठ सकते हैं। अप्रैल सेशन में मान लेते हैं कि किसी की रैंक आई 10, 11, 12, 13, 14, ऐसे कुछ रैंक है। जिसका टेंथ रैंक है उसकी Percentile हम एक ही डिजिट तक मान रहे हैं दशमलव के बाद 96.96 मान लेते हैं सिंपली। इसकी Percentile 95, इसकी Percentile 94, इसकी Percentile 93, 92, ऐसे ही सिंपल मान लेते हैं। तो इसकी रैंक अप्रैल सेशन के हिसाब से ये होती, लेकिन हुआ क्या कि जनवरी सेशन में कुछ कैंडिडेट का जनवरी सेशन का डाटा यहाँ आने वाला है, क्योंकि कुछ कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनके जनवरी सेशन के Percentile अच्छे होंगे। अब मान लेते हैं कि तीन कैंडिडेट ऐसे हैं, तीन कैंडिडेट जिनके Percentile कुछ इस तरह से हैं, ninety five point eight, ninety five point seven, ninety five point six. इन तीनों कैंडिडेट्स के Percentile ये कुछ हैं, तो ये तीनों कैंडिडेट इस बीच में आकर फिट होंगे। जब ये तीनों कैंडिडेट इस बीच में आकर फिट होंगे तो इसके नीचे जितने कैंडिडेट हैं उन सब की रैंक थ्री इंक्रीज कर जाएगी, क्योंकि अब 11 रैंक इन्हें मिलेगा, 12 इन्हें मिलेगा, 13 इन्हें मिलेगा। तो इस कैंडिडेट को जो इसको 11 मिला था उसको 14 मिलेगा, इसको 15 मिलेगा, इसको 16 मिलेगा, इसको 17 मिलेगा। तो ये केस ज़्यादा मैं इम्पोर्टेंट नहीं मानता हूँ इस, क्योंकि इस पर बहुत सारे सवाल उठाए जा सकते हैं, क्योंकि इसको देखने का नज़रिया क्या है। लेकिन दूसरा केस मुझे इम्पोर्टेंट लगता है, क्योंकि जिसके Marks कम आए हैं उसकी Percentile ज़्यादा है, अच्छी है। और फर्स्ट वाला जो केस है ये भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि Marks ज़्यादा हैं लेकिन रैंक बनाने के लिए उसके कम Marks को इंक्लूड किया जा रहा है। ज़्यादा Marks जो 265 था उसका इस्तेमाल रैंक बनाने के लिए नहीं भी किया जा सकता है। होपफुली बहुत सारी बातें आपको समझ में आएगी, और जो आपकी इम्पोर्टेंट चीज़ थी Marks के बारे में बताना, Percentile के बारे में बताना, रैंक के बारे में बताना, इन चीज़ों में मैंने कुछ आपको फार्मूले बताए, क्योंकि सब कुछ यहाँ प्रेडिक्शन पे हो रहा है, कोई भी एक्सपर्ट इसके बारे में रियल डाटा नहीं दे सकता आपको अभी। हाँ, ऑन एन एवरेज अगर आप देखें तो प्रीवियस ईयर का रैंक वर्सेस Marks का डाटा उठा लीजिए, तो अभी आपके कितने Marks आए हैं उस अनुसार से एक अप्रॉक्स रैंक निकाल सकते हैं। आ, एक डाटा मैं आपको दिखाता हूँ। पिछले साल 250 नंबर पे 1500 के आसपास रैंक आई थी, तो इस बार अगर आपको 250 नंबर है तो आप 1500 से लेकर प्लस माइनस 200, 300, 500 तक कर लीजिए। अब ज्यों ज्यों ये डिजिट बढ़ेगी, मान चले कि आपके Marks कुछ ऐसे आए हैं कि उसका रैंक बन रहा है 15,000, राइट, 15,000। अब इसमें क्या है कि प्लस माइनस आप 1000 से 2000 मान के चलिए, मतलब मान के चलिए आपके रैंक 15 से 20,000 के बीच में होंगे। अगर नॉर्मली चलता रहता तो 15,000 के आसपास रैंक होते, इस बार फ्लक्चुएशन ज़्यादा होगा। होपफुली जो इम्पोर्टेंट तीन केस मैंने आपको बताया वो समझ में आया और ये तीन फार्मूला आपको समझ में आया। कुछ भी सवाल है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा, यहाँ पर आपको सब्सक्रिप्शन का ये दिख रहा होगा, यहाँ पर बस इस पर क्लिक कीजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा।